जब इंसान के जीवन में हालात बिगड़ जाते हैं तो कुछ लोग बहुत टूट जाते हैं और कुछ लोग जो है वो रिकॉर्ड तोड़ देते हैं। तो आप सभी को फैसला करना है, ये जो अंतिम का दो लाइन है ना, इसमें आप क्या करना चाहेंगे, क्योंकि आज के डेट में जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहा है वो सभी बोलेंगे भैया एग्जाम बहुत दिन से दे रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, एग्जाम नहीं निकल रहा है। तो आपको फैसला करना है कि टूट जाना है या रिकॉर्ड बनाना है। और रिकॉर्ड अगर बनाना है, जहां तक मुझे लगता है सभी यही बोलेंगे, तो लग जाओ पूरा एफर्ट, जितना आपके अंदर हिम्मत है, जान है, वो पूरा लगा दो अपनी स्ट्रैटेजी के पीछे कि आपको करना क्या है एग्जाम निकालने के लिए। तैयारी में पूरा अपना दिमाग जो है वो आप सभी लगा दीजिए। क्लास को स्टार्ट करूंगा और बोलूंगा चैनल के ऊपर जो भी नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन के घंटे को दबा दीजिएगा ताकि हर एक क्लास का अपडेट आप सभी को मिलता रहे। और एक बात, इसका पूरा पीडीएफ आपको टेलीग्राम के ऊपर मिल जाएगा जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और आज कवर करेंगे हम सभी 27 मार्च के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य के साथ। तो देखते हैं आज का पहला जो प्रश्न है हमारे सामने क्या निकल कर आ रहा है। और पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने ऑस्ट्रेलिया के सबसे ऊंचे पर्वत, उसका नाम क्या है ये भी याद रखिएगा, एग्जाम में ये भी पूछ सकता है, ऑस्ट्रेलिया का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है, तो आप क्या बोलेंगे, माउंट कोसियास्को। ठीक है, इसको तरासा है, इसको स्केल्ड किया है, वो उस व्यक्ति का नाम क्या है, तो उसका नाम है आपका भावना देवेरिया, ऑप्शन नंबर आपका डी। ठीक है, और एक बात, ऑस्ट्रेलिया कैपिटल क्या है, तो आपका कैनबरा। मुद्रा क्या इस्तेमाल होता है, ऑस्ट्रेलियन डॉलर। और प्रधानमंत्री कौन है, तो वो है ऑस्ट्रेलिया के स्कॉट मॉरिसन। अगला प्रश्न हमारे सामने है, कोविड-19 यानी कोरोना वायरस की बात कर रहा है के कारण किस देश ने अपनी सीमा को 6 महीने के लिए बंद कर दिया है? और ये डिसीजन जो है वो कल रात को ही ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री के द्वारा लिया गया है। यानी कोरोना वायरस के वजह से जो है ऑस्ट्रेलिया जो है अगले 6 महीने के लिए अपने बॉर्डर को जो है वो सील कर दिया है। ये आप सभी याद रखिए, क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है और ये कल रात को ही ये डिसीजन जो है वो लिया गया है। ठीक है, ऑस्ट्रेलिया के तरफ से। अगला प्रश्न हमारे सामने है, निम्नलिखित में से किसे ENT रोगी से पीड़ित लोगों को सेवाओं के लिए भारत के सर्वश्रेष्ठ नागरिक के स्वर्ण पदक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? अब एक बात आप याद रखना, ये ENT disease है क्या, ये ENT जो रोग है ये है क्या, इसके अंदर क्या होता है एक्चुअल में, मुंह में, दांत में फेस के जो एरिया है वहां पर जो है वो लग जाता है क्या, कीड़ा सड़ जाता है। यह एक प्रकार का जो है वो रोग है। इसमें जो है वो बहुत सारा सेवा मदद करने के लिए जो है सर्वश्रेष्ठ नागरिक के स्वर्ण पदक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है आपका डॉक्टर जयंती बख्शी, ऑप्शन नंबर आपका डी। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, होला मोहल्ला का त्योहार निम्नलिखित में से किस पवित्र स्थान पर जो है वो मनाया जाता है? और यह जो त्योहार है वो आपका गुरु गोबिंद सिंह जी के द्वारा शुरुआत किया गया था और ये मनाया जाता है किस पवित्र स्थान पर? तो ये मनाया जाता है आपका पंजाब के श्री अनंतपुर साहिब पर, इस जगह पर। ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका डी। अगले क्वेश्चन से पहले बोलूंगा आप सभी को कि आप किसी भी एग्जाम का मॉक टेस्ट दे सकते हैं, रेलवे का, एसएससी का या फिर बैंक का। हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर कर success key98 का गूगल के प्ले स्टोर से हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में आप दे सकते हैं एप्लीकेशन के ऊपर, यानी कि अपने फोन के ऊपर। अगर वहां से 349 वाला पैकेज अगर बाई करते हैं तो एक साल तक आपको हर एक एग्जाम का मॉक टेस्ट दिया जाएगा, ताकि आप जज कर पाओ कि आप स्कोर कर कितना पा रहे हैं एग्जाम से ठीक पहले। अगला प्रश्न हमारे सामने है, किस देश ने विघटनकारी प्रौद्योगिकी के सबसे आशाजनक स्रोत जो है आपका KPMG 2020 वैश्विक प्रौद्योगिकी उद्योग नवाचार सर्वेक्षण में शीर्ष स्थान जो है वो प्राप्त किया है? और ये टॉप प्लेस जो प्राप्त करने वाला वो कंट्री कौन सा है? तो वो है आपका अमेरिका, ऑप्शन नंबर आपका बी। अगला प्रश्न हमारे सामने, किस रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? नाना शंकर सेठ टर्मिनस स्टेशन रखा गया है। जो यह नाना शंकर सेठ कौन थे? यह 19वीं सदी की शुरुआत में ना उद्योगपति, परोपकारी और शिक्षावादी थे। तो किस स्टेशन का नाम चेंज कर कर इनके स्टेशन इनके नाम पर रखा गया है? नाम क्या रखा गया है? नाना शंकर सेठ टर्मिनस। तो वो है आपका option number B, Mumbai central का। ठीक है, और मुंबई के सीएम कौन है? उद्धव ठाकरे। राज्यपाल की बात करें तो कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। और राजधानी आप सभी को पता है, महाराष्ट्र का राजधानी वो खुद मुंबई है। ठीक है, अगला प्रश्न हमारे सामने है, आसाम राज्य सरकार के द्वारा ग्रामीण प्रतिभाओं यानी रूरल एरिया में, विलेज वगैरह में जितना भी टैलेंट है उसको इंकरेज करने के लिए, मोटिवेट करने के लिए, प्रोत्साहित करने के लिए उत्थान योजना, योजना का नाम याद रखिएगा, उत्थान योजना के तहत राज्य में कितने स्टेडियम का जो है वो निर्माण करेगी कौन? आसाम सरकार। तो 33 ऐसे स्टेडियम बनने वाले हैं ताकि राज्य में जितने भी टैलेंट है, ठीक है, वो जो है उनको उभारा जा सके और उनको आगे लेकर आया जा सके। बहुत अच्छा इनिशिएटिव है आप बोल सकते हो आसाम राज्य सरकार के द्वारा। आसाम के सीएम कौन है? तो सर्बानंद सोनोवाल। राज्यपाल कौन है वहां का? जगदीश मुखी। और कैपिटल तो आप बोलेंगे दिसपुर। अगला प्रश्न हमारे सामने, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक ने अपने पहले ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे चुना है? आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का पहला फर्स्ट एवर ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है आपका अमिताभ बच्चन को, ऑप्शन नंबर आपका डी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, वर्ष 2020 के लिए दुनिया की 100 रणनीतिक वैश्विक बुनियादी ढांचा परियोजनाओं में किस हवाई अड्डे को शामिल किया गया है? यह आपको बताना है। और यह शामिल किया गया है आपका जेवार एयरपोर्ट को, जो आपका कहां पड़ता है? यह पड़ता है आपका उत्तर प्रदेश में। अगला प्रश्न हमारे सामने, भारत में एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी, कृत्रिम बुद्धिमत्ता, विश्लेषिक और संद्रित प्रौद्योगिकी पर ध्यान देने के लिए साथ साथ दुनिया के पहले डिजिटल समाधान एक्सचेंज क्लाउड का नाम क्या है? आपको उसका नाम बताना है। और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला भी, इसको भी मैं स्टार मार्क दे रहा हूं। तो नाम क्या दिया गया है? गो कडल, ऑप्शन नंबर आपका डी। अगला प्रश्न हमारे सामने है, सरकार ने महिलाओं के स्टार्टअप्स, उद्यमों और निवेशकों और इनक्यूबेटर आकाओं, छात्रों और उद्यम सुगमकर्ताओं के नेटवर्किंग की सुविधा को कौन सा पोर्टल शुरू किया गया है? सुविधाओं के लिए कौन सा पोर्टल शुरू किया गया? तो पोर्टल का नाम याद रखिएगा उद्यम सखी, ऑप्शन नंबर आपका डी। अगला प्रश्न हमारे सामने, और ये क्वेश्चन भी काफी इंपॉर्टेंट है, विश्व बैंक यानी वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष का नाम क्या है? तो आप सभी बोलेंगे डेविड मालापास। उनके द्वारा भारत के किस राज्य के लिए जल प्रबंधन में सुधार के लिए 80 मिलियन जो है वो प्रदान करेगा? वर्ल्ड बैंक के द्वारा 80 मिलियन डॉलर का जो है वो लोन दिया जाएगा किस राज्य को भारत का जल प्रबंध में सुधार के लिए? तो यह दिया जाएगा आपका हिमाचल प्रदेश राज्य सरकार को, ऑप्शन नंबर डी। और हिमाचल प्रदेश के सीएम जयराम ठाकुर, राजधानी शिमला। और अगर बात करूं वहां के राज्यपाल का, तो नाम क्या है आपका? बंदारू दत्तात्रेय, ठीक है। तो ये थे आपके इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कब का? 27 मार्च का। और आप सभी को पता है कोविड-19 यानी कोरोना वायरस बहुत तेजी से अपना प्रकोप दिखा रहा है। और आप सभी आप देखे भी होंगे आज के करंट अफेयर में मैंने आपको बताया भी कि अगले 6 महीने के लिए अपनी सीमाओं को सील कर दिया गया है, बंद कर दिया गया है पूरी तरह से ऑस्ट्रेलिया के तरह से।
तरफ से। तो अलग अलग जो कंट्री है वो अलग अलग स्टेप ले रहा है ताकि उनके देश में यह बुरी तरह से ना फैले। तो आप सभी का भी कर्तव्य बनता है एक भारतीय होने के नाते कि भारत सरकार जो भी और राज्य सरकार आपको जो भी नियम बता रही है उसका पूरे सच्चे नागरिक से जो है दिल से रिस्पेक्ट करो और उसको जो है वो फॉलो करिए, ठीक है। सो जितने भी मेरे भाई बहन हैं सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। आपका दिन बहुत अच्छा हो और अपने साथ साथ अपने मम्मी और पापा दोनों का ही ख्याल रखिएगा, ठीक है ना। चलिए।